अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे खारी की रेसिपी। इसे आप मठरी भी बोल सकते हैं। हम इसे चाय के साथ खाते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे इवनिंग टाइम भी खा सकते हैं बिना चाय के भी। देखिए ये तोड़ने पर कितना अच्छा लेयरिंग बना है इसका। तो चलिए आए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक प्लेट में एक कप मैदा लेंगे, इसमें नमक डालेंगे और अजवाइन को अपने हाथों से रगड़ कर इसमें डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसे मोइन देने के लिए इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से हाथों से मसलेंगे। इसे हम अपने दोनों हाथों की हथेलियों से रब करेंगे ताकि ऑयल और मैदा एक में अच्छे से मिक्स हो जाए। जब ऐसे ये बाइंड हो जाए तो समझे अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम डो तैयार करेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे। डो को हम ना तो ज़्यादा टाइट रखेंगे और ना ही ज़्यादा लूज़ रखेंगे। इसे मीडियम डो तैयार करेंगे। हम इसे ढक कर 10-15 मिनट का रेस्ट देंगे और किचन के स्लैब को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। अब इसके लिए हम इसका एक स्लरी तैयार करेंगे जिसमें हम 5 चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो घी भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें 2 चम्मच मैदा ऐड करेंगे। स्लरी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने डो के अनुसार। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। देखिए बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी में होना चाहिए, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर है। अब हम आटे को फिर से अच्छे से मसल लेंगे और इसकी हम लोइयाँ कट कर लेंगे। इसमें हम सूखा मैदा लगा के इसे हम बेलेंगे। इसे अच्छे से बेलेंगे। इसे नॉर्मल रोटी से थोड़ा पतला बेलना है, इसे मोटा नहीं बेलना है, इसे पतला ही बेलें। देखिए कैसे ट्रांसपेरेंट दिख रहा है और इसकी थिकनेस देखिए कितना है ये। इसी तरह हम बारी-बारी से रोटियां बेलेंगे। हम यहाँ पर 4 रोटियों की लेयर लगाएंगे। आप चाहें तो उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। आप 2 या 3 का भी लगा सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे 4 रोटियों की लेयर लगाई है। आप 5 से ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम बारी-बारी से एक-एक रोटी लेंगे, उसके ऊपर तैयार किए हुए मैदा और ऑयल की स्लरी लगाएंगे। फिर उसके ऊपर हम दूसरी रोटी रखेंगे और उसी स्लरी को लगाएंगे। फिर बारी-बारी से करके हम सारी रोटियों को इसके ऊपर रख देंगे और स्लरी लगाते रहेंगे।
देखिए बिल्कुल इस तरह ही कर रहे हैं। देखिए इसके थिकनेस देखिए कैसे हो गया है। इसके बाद हम इसके ऊपर फिर से स्लरी लगा के इसे हम नॉर्मल जो चौकोर पराठा बनाते हैं घर पे, उसी का शेप देंगे। इसके ऊपर भी स्लरी लगाएँगे और इसे चारों तरफ से लॉक कर देंगे। इसे हम पाँच मिनट के बाद बेलेंगे। इसे हम हल्के हाथों से बेलेंगे। इस पर ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, वरना जो लेयर है वो दब जाएगा और फूलने, फूलेगा नहीं और लेयरिंग इसकी खुलेगी नहीं। इसे हम पिज़्ज़ा कटर की सहायता या चाकू की सहायता से आप इसे कट कर सकते हैं किसी भी शेप में। देखिए बिल्कुल इस तरह होना चाहिए। अब इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे। ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना खारी फूलेगी नहीं और इसकी लेयर दिखेगी नहीं। इसे मीडियम या लो फ्लेम पर ही आराम आराम से धीरे धीरे इसे चलाएंगे ताकि ये खुद ब खुद फूले। देखिए कैसे फूल रहा है ये। ये खुद ही लेयर छोड़ने लगेगा अगर फ्लेम कम हो तो। अगर हाई फ्लेम पे कीजिएगा तो ये जल भी जाएगा और लेयर नहीं दिखेगा। इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।